दोस्तों, ये सन सत्रह सौ तेरह का दौर था। स्विट्जरलैंड के अंदर एक ऐसा कानून बनाया गया जिसने पूरी दुनिया के क्रिमिनल्स और काला पैसा रखने वालों को फाइनेंशियली आज़ाद कर दिया और तब से आज तक दुनिया का हर करप्ट पॉलिटिशियन, क्रिमिनल और इवन माफिया भी swiss bank में ही अकाउंट ओपन करता है। आखिर swiss bank के अंदर ऐसा क्या है जो हर करप्ट बंदा अपना अकाउंट वहीं पर ओपन करता है और pakistan के कितने ऐसे लोग हैं जिनके अकाउंट्स swiss bank में मौजूद हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको swiss bank की कंप्लीट डिटेल बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कैसे मेरे और आपके जैसा सिंपल बंदा भी swiss bank में अकाउंट ओपन कर सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, swiss bank को समझने के लिए सबसे पहले blackmoney और मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में जानना जरूरी है। वैसे तो आप में से काफी सारे लोगों को blackmoney के बारे में पता होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता चलूं कि हर वो पैसा जो इलीगल तरीके से कमाया जाता है इसे blackmoney कहते हैं। इसकी वजह यह है कि इस पैसे का सोर्स गवर्नमेंट से छुपाया जाता है और क्योंकि ये पैसा इलीगल होता है इसीलिए इसे ऑफिशियली बैंक वगैरह में सेव नहीं किया जा सकता। सो इस पैसे को छुपाने और ब्लैक को वाइट मनी करने के लिए लोग मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी गवर्नमेंट लॉज की प्रॉब्लम आ जाती है। सो किसी भी क्रिमिनल या ऑर्गेनाइजेशन को अपना पैसा छुपाने और सेव करने के लिए एक ऐसी जगह की जरूरत है जहां वो किसी सवाल का जवाब दिए बगैर अपनी blackmoney को सेव कर सकें। मोस्टली लोग इस पैसे को मुल्क से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं ताकि इलीगल पैसे को वाइट बना सकें, लेकिन मसला ये है कि ये पैसा लीगल तरीके से मुल्क से बाहर भी नहीं जा सकता क्योंकि यहाँ पर भी गवर्नमेंट लॉस की प्रॉब्लम आ जाती है। सो किसी भी क्रिमिनल या ऑर्गेनाइजेशन को अपना पैसा छुपाने और सेव करने के लिए एक ऐसी जगह की जरूरत है जहां वो किसी सवाल का जवाब दिए बगैर अपने काले पैसे को महफूज कर सकें। इस काम के लिए जितने भी तरीके अपनाए जाते हैं इनमें सबसे फेमस swiss bank में अकाउंट ओपन करना है, क्योंकि swiss bank दुनिया का एक ऐसा बैंक है जहां कोई भी शख्स अपना दो नंबर पैसा बगैर किसी पूछताछ के आसानी से जमा करवा सकता है और ये रकम हमेशा के लिए सिक्योर हो जाती है, फिर चाहे ये पैसा खरबों रुपए में ही क्यों ना हो। यहां पर मैं आपको बताता चलूं कि swiss bank कोई एक बैंक नहीं है, बल्कि स्विट्जरलैंड के अंदर जितने भी बैंक्स मौजूद हैं इन सबको swiss bank ही कहा जाता है। स्विट्जरलैंड की करेंसी स्विस फ्रैंक है जो कि दुनिया की सबसे स्टेबल करेंसी मानी जाती है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट आखिर क्रिमिनल्स को इतनी सेफ्टी प्रोवाइड क्यों करती है कि वो अपना पैसा आराम से इन बैंकों में रख देते हैं। हालांकि आप दुनिया के किसी भी बैंक में अगर पैसे जमा करवाते हैं तो सबसे पहले आपसे सोर्स ऑफ इनकम पूछा जाता है, लेकिन swiss bank दुनिया का वो वाहिद बैंक है जहां सोर्स ऑफ इनकम के मुतल्लिक इतनी सख्ती नहीं होती। ये आपसे सोर्स पूछते तो हैं, लेकिन वो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी होती है। वेल, इसकी एक खास रीजन है कि स्विट्जरलैंड में बैंकिंग के हवाले से कुछ ऐसे रूल्स हैं जिनकी वजह से swiss bank पूरी दुनिया में बहुत फेमस है। सन सत्रह सौ तेरह के अंदर स्विट्जरलैंड गवर्नमेंट ने एक एक्ट पास किया था कि इस मुल्क का कोई भी बैंक अपने क्लाइंट की किसी भी इंफॉर्मेशन को शेयर नहीं कर सकता, चाहे वो कोई गवर्नमेंट एंटिटी हो या फिर प्राइवेट। swiss bank किसी भी सूरत में अपने क्लाइंट की इंफॉर्मेशन किसी को भी नहीं देगा। इवन किसी मुल्क की गवर्नमेंट को भी ये अथॉरिटी नहीं होगी कि वो swiss bank से किसी बंदे की अकाउंट डिटेल मांग सकें। जैसे ही ये लॉ पास हुआ तो फ्रांस और यूरोपियन यूनियन के जितने भी रिच और पावरफुल लोग थे, इन्होंने अपना पैसा swiss bank में ट्रांसफर करना शुरू कर दिया। असल में इस लॉ को बनाने का मकसद ये था कि इससे स्विट्जरलैंड के अंदर दूसरे ममालिक से पैसा मंगवाया जाए ताकि मुल्क की करेंसी स्ट्रांग हो। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के तमाम करप्ट पॉलिटिशियंस, इलीगल ऑर्गेनाइजेशंस और क्रिमिनल का रुझान स्विस बैंक्स की तरफ बढ़ता गया और इन्होंने स्विट्जरलैंड के बैंक्स में अपना पैसा जमा करवाना शुरू कर दिया, क्योंकि वहां इनसे कोई सवाल नहीं करता था कि इनके पास ये पैसा कहां से आया है। इससे इन सबको फायदा हो रहा था, लेकिन इनडायरेक्टली स्विट्जरलैंड सबसे ज्यादा नफे में था, क्योंकि इस पैसे से स्विट्जरलैंड की इकोनॉमी मजबूत हो रही थी। जब स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट ने अपनी करेंसी को स्ट्रांग होते हुए देखा तो 1934 में एक और लॉ पास किया, जिसके मुताबिक अगर स्विट्जरलैंड का कोई भी बैंक एम्प्लॉय दुनिया की किसी भी गवर्नमेंट या टैक्स एजेंसी को अपने क्लाइंट की डिटेल देगा तो इसे पांच साल की सजा सुनाई जाएगी, फिर चाहे वो डिटेल किसी क्रिमिनल की ही क्यों ना हो। ये दुनिया में आज तक बनाया जाने वाला सबसे स्ट्रिक्ट बैंकिंग लॉ माना जाता है। आप सब सोच रहे होंगे कि ये भी तो हो सकता है कि कल को किसी पॉलिटिकल प्रेशर की वजह से ये एक्ट चेंज हो जाए और तमाम क्रिमिनल्स के पोल खुल जाएंगे। तो मैं आपको बताता चलूं कि स्विट्जरलैंड के अंदर ये कानून कभी भी चेंज नहीं हो सकता। इसकी रीजन ये है कि स्विट्जरलैंड की इकोनॉमी प्लस पॉलिटिक्स दोनों ही न्यूट्रल हैं। इस मुल्क की किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है, ना ही ये मुल्क किसी दूसरे मुल्क की फेवर करता है और ना ही उनके खिलाफ बात करता है। इवन वर्ल्ड वार वन और वर्ल्ड वार टू में भी स्विट्जरलैंड ने ना तो अमेरिका का साथ दिया था और ना ही सोवियत यूनियन का, बल्कि ये मुल्क मुकम्मल न्यूट्रल रहा ताकि इनकी इकोनॉमी पर कोई फर्क ना पड़े और सब लोग कंफर्टेबल होकर अपना पैसा यहां पर जमा करवा सकें। फिर 1934 में स्विट्जरलैंड ने जो प्राइवेसी लॉ बना दिया, ये लॉ बनने के बाद दुनिया के तमाम blackmoney होल्डर्स के दिल में जो थोड़ा सा भी डर था वो भी खत्म हो गया और इन्होंने बेधड़क होकर अपना इलीगल पैसा स्विस बैंक्स में जमा करवाना शुरू कर दिया। स्विट्जरलैंड को पैसों के लिहाज से सेफ इसलिए भी माना जाता है कि सन 1500 से लेके आज तक इस मुल्क ने किसी दूसरे मुल्क के साथ जंग नहीं की। इवन वर्ल्ड वार्स के दौरान भी ना सिर्फ करप्ट बल्कि जिन लोगों के पास लीगल पैसा था उन्होंने भी अपना पैसा, सोना और जरूरी डॉक्यूमेंट्स स्विस बैंक्स में रखवाने शुरू कर दिए थे। आप बिलीव नहीं करेंगे कि उस टाइम पर स्विट्जरलैंड में सोने, चांदी और इस तरह की कीमती सामानों से भरी हुई ट्रेन्स भेजी जाती थी, क्योंकि लोगों को इस बात का यकीन था कि इनके लिए इस मुल्क से सेफ प्लेस और कोई नहीं है। सो अब बारी आती है swiss bank में अकाउंट को ओपन करवाने की। अकाउंट ओपनिंग के बारे में सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें दुनिया के किसी भी मुल्क का कोई भी रेजिडेंट आसानी से अपना अकाउंट खुलवा सकता है। इवन आप और मुझ जैसे लोग भी घर बैठे swiss bank के अंदर अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए सबसे पहली शर्त ये होती है कि अकाउंट खुलवाने वाले शख्स के पास एक मिलियन स्विस फ्रैंक्स मौजूद हों। swiss bank में अकाउंट खुलवाने के लिए आपके पास कम से कम इकतीस करोड़ रुपए होना ज़रूरी है। इसके अलावा अकाउंट होल्डर की एज अट्ठारह साल होनी चाहिए और इसके पास एक वैलिड पासपोर्ट होना ज़रूरी है। इसके अलावा अकाउंट ओपनिंग से पहले आपकी स्किल, जॉब, एड्रेस और सोर्स ऑफ इनकम के बारे में भी पूछा जाता है। शुरू में swiss bank के अंदर सोर्स ऑफ इनकम के हवाले से कोई सवाल नहीं किया जाता था, लेकिन फिर बहुत से ममालिक में मनी लॉन्ड्रिंग होने की वजह से स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट पर प्रेशर डाला गया कि लोगों से इनकम के बारे में सवाल किया जाए कि वो ये पैसा कहां से ला रहे हैं। यूरोपियन यूनियन के प्रेशर की वजह से स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट ने फॉर्मेलिटी के तौर पर यह रूल बना दिया कि क्लाइंट से सोर्स ऑफ इनकम भी पूछा जाएगा। हकीकत में इन्हें इस चीज से कोई लेना देना नहीं होता कि ये पैसा आप कहां से ला रहे हैं और आप इन्हें जो भी सोर्स बताते हैं वो इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब आते हैं swiss bank के अकाउंट्स की तरफ। इसमें बेसिकली दो तरह के अकाउंट्स होते हैं। एक तो वो जो नॉर्मल अकाउंट की तरह होता है, ये सेम टू सेम दुनिया के दूसरे बैंक्स जैसा होता है जिसमें आपका नाम और डिटेल्स वगैरह होती हैं, जबकि दूसरा अकाउंट नंबर्ड अकाउंट होता है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें आपके नाम की जगह नंबर्स यूज किए जाते हैं और वो नंबर्स ही आपकी पहचान होते हैं। अगर कोई अपनी अकाउंट को सीक्रेट रखना चाहता है तो वो नंबर्ड अकाउंट ओपन कर सकता है। मजे की बात यह है कि ये नंबर्स सिर्फ इसी इंसान को पता होते हैं जिसका ये अकाउंट होता है। इसके अलावा दुनिया के किसी शख्स के पास इस अकाउंट की कोई इंफॉर्मेशन या नाम वगैरह नहीं होता। इवन बैंक के मेजर एम्प्लॉयज के अलावा और कोई भी नहीं जानता कि आपकी इंफॉर्मेशन क्या है और इसे सिर्फ वही एक्सेस कर सकता है जिसका ये अकाउंट हो। इवन इसे आगे आने वाली नस्लों को भी ट्रांसफर किया जा सकता है। लेकिन नंबर्ड अकाउंट को आप ऑनलाइन नहीं खुलवा सकते। इसके लिए आपको एक दफा फिजिकली swiss bank में जाना पड़ता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस बैंक में आप अकाउंट खुलवाने के साथ साथ वॉल्ट्स भी ले सकते हैं। इसमें आपको एक तिजोरी दी जाती है जिसके अंदर सोना, चांदी, डॉक्यूमेंट्स, कैश, वेपन्स और इवन दुनिया की कोई भी चीज रखी जा सकती है और वो सदियों तक महफूज रहती है। इससे भी अमेजिंग बात यह है कि ये वॉल्ट्स बैंक के अंदर नहीं होती बल्कि इन्हें पहाड़ों के अंदर बनाया गया है। इवन ये वॉल्ट्स जहां पर सीक्रेटली बनाई गई हैं वहां जाने के लिए कोई रोड नहीं होता बल्कि वहां पर हेलीकॉप्टर्स और प्लेन्स के जरिए जाना पड़ता है। ये वॉल्ट्स सिर्फ दुनिया के अमीर तरीन बंदों के लिए ही बनाई गई हैं क्योंकि इनका सालाना रेंट पांच लाख डॉलर से भी ज्यादा होता है। एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब आप swiss bank में अकाउंट खुलवाते हैं तो ना तो आपको चेक बुक दी जाती है और ना ही एटीएम कार्ड। ऐसा इसलिए होता है ताकि इस अकाउंट की कोई भी ट्रांजैक्शन कोई भी ट्रैक ना कर सके, बल्कि इसकी जगह पर आपको एक ट्रेवलर्स चेक दिया जाता है जिसे swiss bank खुद इशू करता है। इस चेक में अमाउंट और बाकी डिटेल्स पहले से ही मेंशन होती हैं और आपको सिर्फ इसे एज ए करेंसी यूज करना होता है। मे बी आप में से कई लोगों ने न्यूज में सुना होगा कि फलां पॉलिटिशियन की रेड के दौरान इसके पास swiss bank का ट्रेवलर चेक मौजूद था।
सो इससे सिर्फ वही लोग यूज़ करते हैं जिन्होंने अपनी ट्रांजैक्शन छुपानी होती है और इसके लिए बैंक बाकायदा फीस भी लेता है। बेसिकली दुनिया का कोई भी हैकर, गवर्नमेंट और साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट भी आपकी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को ट्रैक नहीं कर सकता। अब लास्ट में बारी आती है कि अगर swiss bank के किसी अकाउंट होल्डर की अचानक से डेथ हो जाए तो उस सूरत में क्या होगा। वेल, इस कंडीशन में होता यह है कि अगर तो मरने वाले शख्स ने किसी फैमिली मेंबर का नाम बैंक में दिया हो तो पैसा उसे मिल जाता है, लेकिन अगर इन केस ऐसा ना हो तो सारे का सारा पैसा बैंक के अंदर ही पड़ा रहता है। मोस्टली तो बैंक वालों को पता ही नहीं होता कि अकाउंट होल्डर जिंदा है या फिर मर चुका है, क्योंकि बैंक कभी भी क्लाइंट से कांटेक्ट नहीं करता। swiss bank का अकाउंट 10 साल तक बगैर ट्रांजैक्शन के भी एक्टिवेट रहता है और बैंक वालों को पता ही नहीं होता कि कस्टमर की डेथ हो गई है या फिर वो जिंदा है। अगर किसी सूरत उसकी डेथ हो भी जाए तो 10 साल के बाद ये अकाउंट ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा और दुनिया का कोई भी बंदा इससे पैसे कभी भी नहीं निकलवा पाएगा। खैर, अब बात करते हैं pakistan में कितने ऐसे लोग हैं जिनका swiss bank में अकाउंट है। वेल, बिजनेस स्टैंडर्ड के मुताबिक 1400 पाकिस्तानी ऐसे हैं जिनका swiss bank में अकाउंट है। इसके अलावा पनामा लीक्स, पेंडोरा लीक्स और पैराडाइज पेपर्स के मुताबिक पाकिस्तानी करप्ट लोगों की 100 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा रकम swiss banks के अंदर पड़ी हुई है। इनमें pakistan के जर्नल्स, पॉलिटिशियंस और क्रिमिनल माफियाज शामिल हैं। लेकिन एज you know, इन अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन किसी के पास नहीं है और ना ही कोई गवर्नमेंट स्विट्जरलैंड से ये इंफॉर्मेशन ले सकती है। सो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी और इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।